इस सवाल में आपको दिया गया है एक वैलू जिसका वेट दे रहा है डबलू और आपसे बोला गया है कि ये वैलून डाउनवर्ड एक्सेलरेशन ए से नीची गिर रहा है आपसे पूछा गया है कि इस वैलून पे एर कितना फोर्स लगा रहा होगा तो माल लेते हैं कि एर जो इस पे फोर्स लगा रहा होगा वो है आर तो ऐसे में जो इसको उपर नेट फोर्स होगा है डाउनवर्ड डारेक्शन में अगर मैं डाउनवर्ड को पॉस्टिव लेलू अपको नेगेटिव लेलू तो मैं लिख सकता हूँ downward direction का net force कितना है W minus R तो इसलिए मैं equation लिख सकता हूँ W minus R is equal to mass into acceleration अब mass कितना होगा weight W है तो W कितना होता है mg के बराबर this implies mass कितना होगा W by g के बराबर क्या होगा mass W by g into acceleration this implies आपका जो reaction force आया है that is equal to W minus W by g into A this is equal to W into 1 minus A by g तो यह आपका resistance force लगाया है किसने A और ने यह आपका answer है क्यूओर अपका पकार the